ओडिशा की सत्तारूढ़ पार्टी बीजू जनता दल ने BJP के साथ गठबंधन पर बात पहनने से पहले ही लोकसभा और विधानसभा चुनावों के लिए उम्मीदवारों के चयन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। बता दें कि मुख्यमंत्री और BJD अध्यक्ष नवीन पटनायक ने अपनी पार्टी के नेताओं से राजधानी भुवनेश्वर में रहकर टिकटों की पैरवी करने के बजाय अपने निर्वाचन क्षेत्रों पर पूरा ध्यान देने को कहा। BJD के एक सीनियर नेता का कहना है कि हम गठबंधन पर BJP के फैसले का इंतजार किए बिना अपने उम्मीदवारों का चयन शुरू कर देंगे। हम देखेंगे कि बाद में क्या होगा। ओडिशा से BJP की एक टीम पिछले दो दिनों से बीजू जनता दल के साथ सीट बंटवारे को लेकर राष्ट्रीय राजधानी में डेरा डाले हुए हैं और केंद्रीय नेताओं के साथ बैठक कर रही है। राज्य में लोकसभा और विधानसभा के चुनाव चार चरणों में 13 मई, 20 मई, 25 मई और 1 जून को होंगे। बता दें कि बीजू जनता दल ने अपने नेताओं को निर्देश दिया है कि वे निर्वाचन क्षेत्रों में अपनी दिन प्रतिदिन की गतिविधियों के बारे में पार्टी अधिकारियों को जानकारी देते रहे। पटनायक ने अपने निर्वाचन क्षेत्रों में नेताओं की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए दो मॉनिटरिंग सेल खोले हैं, एक उनके घर नवीन निवास में और दूसरा राज्य पार्टी मुख्यालय शंखा भवन में। नेताओं से कहा गया कि वे निर्वाचन क्षेत्रों में अपनी गतिविधियों की तस्वीरें भी भेजें।